आमिर इलियास राना साहब, आज तो जन, जनाब जनाब
नहीं, एक मिनट, मैं मसूद एक मिनट प्लीज, मसूद एक मिनट प्लीज, मुझे ये टॉपिक कंप्लीट कर लेने दीजिए।
जी।
एक तो जो डॉलर की मैं बात पहले भी कर रही थी, पूरी नहीं हो सकी। देखिए, डॉलर की कमी थी मुल्क के अंदर और ये जो डॉलर जो है इसकी इसको रोक लेना, ये सब हम सारे पाकिस्तानी मिलकर कर रहे थे।
हम्म
अतर काज़मी साहब एक तरफ कह रहे हैं मईशत पे सियासत ना करें, फिर वही बात की, फिर अपनी ही बातों की कॉन्ट्रडिक्शन किए चले जा रहे हैं। इसहाक डार का एक साल में बैरूनी अदायगियाँ करना, उसके बावजूद पाकिस्तान को डिफॉल्ट ना होने देना, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, कोई माने ना माने।
हम्म हम्म
एक तरफ आपको आपको मईशत पे सियासत नहीं करनी, दूसरी तरफ आप बैरूनी पाकिस्तान, बैरूनी मुल्क पाकिस्तानियों को जो है उनकी शील्ड लेकर आप फिर सियासत कर रहे हैं।
अरे उज़्मा बहन, मुझे ये बताएं ना कि Pakistan ने कब, किस दौरे हुकूमत में बैरूनी अदायगियां नहीं की?
और आखिरी बात, आखिरी बात, एक मिनट, एक मिनट, आखिरी बात
यानी बैरूनी अदायगियां तो हर दौर में होती रही ना, इसहाक डार साहब के दौर में भी होती रही।
देखिए, ये ये हालात भी कभी नहीं थे। No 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 no, ये ये कभी नहीं थे। तीन अरब डॉलर ज़खायर Pakistan के कभी भी इस तरह से नहीं रहे जो जो हालत imran khan करके गया था। और imran khan के दौरे हुकूमत के अंदर डिफॉल्ट की बातें शुरू हो गई थी।
ठीक है, आपका पॉइंट क्या है? आपका पॉइंट पॉइंट बताएं, फिर मैं आगे बढ़ूं। हम्म
आखिरी बात मेरी यह है कि फिर काज़मी साहब जो है वो आज फिर मतलब पकड़े गए हैं, चेक तो कर लिया करें काज़मी साहब, वो ख्वाजा आसिफ साहब की तकरीर थी जो आपने इसहाक डार साहब के नाम पे लगा दी और उसके ऊपर उन्होंने माजरत भी कर ली थी।
मैंने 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 ख्वाजा आसिफ साहब का ही कहा है। मैंने कहा वुज़रा parliament में खड़े होके कहते हैं
वुज़रा
जी नहीं, आप डार साहब की बात कर रहे थे।
कि ओवरसीज पाकिस्तानी जो है बेशरम है।
जी
मैंने खुदा ना खास्ता इसहाक डार
वुज़रा का नाम क्या?
हाँ
साहब का नहीं कहा, वुज़रा का कहा है।
आज आज तो अहसन इकबाल साहब ने भी आमिर रियाज राना साहब कह दिया कि ये जो प्रोग्राम स्टैंड बाय प्रोग्राम हमने हासिल किया है, ये वज़ारत ख़जाना की उस टीम ने हासिल किया है जिसकी नुमाइंदगी वज़ीर आज़म साहब ने की।
हाँ जी जी।
इन्होंने भी क्रेडिट नहीं दिया इसहाक डार साहब को। तो वज़ीर आज़म साहब ने आखिर वक्त में ये इनिशिएटिव लिया और ये ये काम कर लिया, वरना तो बड़ी मुश्किल हो जाती। क्या क्या कहेंगे इसहाक डार साहब की परफॉर्मेंस पर इस पूरे दौर की?
जी बहुत शुक्रिया मसूद भाई, मैंने 18-20 मिनट सारी गुफ्तगू सुनी है। पहली बात तो यह है कि जो कुछ हुआ वो इसहाक डार, मिफ्ताह इस्माइल जो भी करते रहे, अच्छा या बुरा आ, हुआ, आपने बड़ी तफसील से बताया, तो उसके कमांडर तो Prime Minister Shehbaz Sharif हैं, कोई और तो नहीं है, कोई तीसरा तो टीम का नहीं था, बाहर से कर रहा था।
हम्म
आ, उन्होंने कोशिश की, पहले भी M D I M F से मिले, लेकिन अभी मैं आपके प्रोग्राम में जब आप बड़ी तफसील से सारी बात बता रहे थे, मैंने देखा कि 22 जून को वो पेरिस में पहली मुलाकात की उन्होंने, वहाँ उनसे सवाल हुआ मज़ीद उसका फैसिलिटीज़ का, तो 23 जून को वो इस्लामी तरक्याती बैंक के सरबराह से मिले, वहाँ एक अरब डॉलर का प्लेज हुआ। 24 जून को वो दोबारा मिले Prime Minister Shehbaz Sharif M D I M F से। अच्छा मैं आपको बताऊं, 20 तारीख को फाइनेंस मिनिस्ट्री में तमाम किताबें, बुक्स सब लपेट दी गई थी और उनके जहन में था कि I am F अब हमें नहीं मिल रहा। ये मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री की बिल्कुल आपको ऑथेंटिक बात बता रहा हूँ, नहीं हो रहा। ये सौ फीसद Shehbaz शरीफ साहब ने, जिनको लोग छेड़ते हैं, बात करते हैं कि जी जाते हैं मिलते हैं, तो वो Pakistan का वज़ीर आज़म है ना, तो वो मिलेगा।
हम्म
वो लोगों के साथ टांग पे, मुंह पे उनके जूता नहीं दिखाता बैठ के, डिसिप्लिन में रह के सबके साथ मिलता है, जिसका मजाक उड़ाते हैं कि चाचू ये करते हैं वो करते हैं। चाचू ने वो काम किया जिसकी अतहर काज़मी साहब, मैं, आप सब चाह रहे थे कि किसी भी तरीके से Pakistan को डिफ़ॉल्ट में नहीं जाना चाहिए। मैं आपके प्रोग्राम में भी कह चुका कि मेरी ये रिपोर्ट थी कि Pakistan के लिए जो मुश्किल वक्त है वो मार्च 2024 से जून तक का था, जिसका हमारे पास कहीं से कोई अरेंजमेंट नहीं था। प्लान ए बी सी जितने मर्जी कर लें, आपके पास IMF के बगैर कोई चारा नहीं था। बाकी ये यूरो फंड के सूद और फलाने ये सब मैनेज हो जाने थे, बाईलेटरल भी हो जाने थे, लेकिन Pakistan के अवाम का जो आज जिन सबको दुख हो रहा है ना, दिवालिया निकलेगा वो और निकलता अगर हम डिफ़ॉल्ट में खुदा न खास्ता चले जाते कि यहाँ पे खाने पीने की चीज़ें भी नहीं आनी थी, क्योंकि हम तो हर चीज़ में दूसरे के साथ बैठ के बात कर रहे होते हैं, हमारे पास बचता कुछ नहीं। ये Shehbaz Sharif साहब ने जो भी किया, मिन्नत तरला IMF के साथ, उन्होंने बैरूनी ममालिक के दोस्तों के साथ जो IMF के रुकन है, बोर्ड के ऊपर हैं, सबसे कह के Pakistan को उस डिफ़ॉल्ट से बचा लिया जो हमारी बहुत, जिसके ऊपर आप बहुत कंसर्न हैं। आपने बड़ी बात की, जाहिर है कि ये इशू होता है और फिर अब आप निकलते हैं। वो जो बात हो रही थी ना कि जी आप ज़रा सी इस पे आ जाएं कि जी ये एक मिनट मसूद भाई मुझे छोटा सा बस कंप्लीट कर लेने दें।
आमिर भाई, अब अगला कंसर्न जो है ना, जो बात करने का मकसद है, जी जी जी।
ये नहीं, मैं वो जो IMF का था कि जी आप ला बदल दें, ज़ाहिर है Pakistan की parliament ने स्टेट बैंक की सॉवरेनिटी अपने पास से निकाल के दूसरों के हवाले कर दी, आपकी ये इंटरनेशनल कमिटमेंट थी।
हम्म
ये काम वही कर सकता है जो पहले IMF के साथ मुआहदा करके मुकरा, पेट्रोल और डीजल की कीमतें न सिर्फ फ्रीज की बल्कि कम की, लेवी नहीं लगाई, इंटरनेशनल कमिटमेंट्स में Pakistan को फंसाया, क्योंकि जो IMF है या दुनिया है वो Pakistan से बात करती है, चेहरा कोई भी हो, वज़ीर आज़म हो, कोई भी शख्स हो, वो Pakistan होता है।
हम्म
तो जब हम मिस कमिटमेंट्स कर जाएं, अब हम हमारी ये जुर्रत है, मैंने जनरल मुशर्रफ से कहा था जब वो मरहूम कह रहे थे ना हमने अमेरिका के साथ ताउन कर लिया है, सात नुकात पे मैंने नेशनल लाइब्रेरी में लाइव उनसे सवाल किया कि ये जिसको हम जिहाद कश्मीर कहते हैं कल को इसका नाम ले सकेंगे, तो वो बड़े बिगड़ गए थे।
हम्म हम्म
और आपको पता है जब मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर हो, चीफ एग्जीक्यूटिव हो, वो बिगड़े तो क्या क्या नहीं होता।
हम्म जी जी हम्म
हमने उस वक्त भी ये बात की थी, उन्होंने कहा हम उड़ा के रख देंगे, बाढ़ को रख देंगे, हमें कोई परवाह नहीं है, दोस्तों से बात नहीं कर सकते। और बाद में वो बात नहीं कभी कर सके। और मैंने उनकी रिटायरमेंट के बाद भी उनसे ये सवाल किया प्राइवेटली, तो वो भड़क उठे थे इस बात पे।
हम्म हम्म हम्म
हमें Pakistan को जब सोचना है कि हमने कोई मुआहदे करने हैं तो कमिटमेंट्स पूरी करनी है।
सर जी, मैं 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 अर्ज ये करना चाह रहा हूं आपसे कि
मुझ पे और आप पे जो हम बैठे हुए हैं ना, हमारे ऊपर शायद बराह रास्त सबसे ज़्यादा असर आ रहा है जो आपने दो लाख रुपए से ऊपर टैक्स लगाया है, ठीक लगाया ना आप, और हम पे करेंगे उसको बहुत ज़्यादा, ठीक।
जनाब ये ये टैक्स लगाया, महंगाई बढ़ती चली जा रही है
एक एक मिनट मैं आपको बता रहा हूं, इसके बावजूद इसके बावजूद क्या Pakistan की मईशत को बचाना बुरा काम है?
जी।
ये जो स्यापा वाली औरतें होती हैं, मर्ग पे पहुंचती हैं, ये आजकल ट्विटर और सोशल मीडिया पे नज़र आ रही हैं। जैसे मैं अतहर काज़मी साहब ने जो हवाला दिया ना, ये सोशल मीडिया पे तीन अरब डॉलर का पड़ा हुआ है, क्या Pakistan सिर्फ तीन अरब डॉलर की वजह से रुकेगा? नहीं, असल इशू है जो दस बारह अरब डॉलर आपको बाकी दोस्तों से, कर्ज देने वाले इदारों से अब मिलने हैं।
यस यस।
सिर्फ तीन अरब डॉलर नौ महीने में इसलिए नहीं है।
हमें तो 25 अरब डॉलर चाहिए आमिर भाई, वो तो वो अरेंजमेंट हो जाएगा, लेकिन एक मैस मचाया ना आमिर भाई इस वक्त।
आपको यकीन होना चाहिए कि जो आपका सबसे बड़ा, नहीं नहीं मैं कुछ और कह रहा हूं, वो सब कुछ होगा नई हुकूमत के आने पे। इस मुआहदे का मतलब है आपके टाइम पे इलेक्शन होने जा रहे हैं। मैं आपकी बात का बंद बांध रहा हूं,
चलिए ये तो अच्छी बात है, मैं इलेक्शन की तरफ आता हूँ, इलेक्शन की तरफ भी आता हूँ, लेकिन ये कह देना कि Pakistan की मईशत को बचा लिया, डिफॉल्ट से बचा लिया, सर एक मैस मचाया। पिछली हुकूमत ने जो कुछ किया था आपने आके उसे तस्लीम किया ना, आपको पता था ये सब कुछ है। आपके एक वजीर ख़जाना ने एक प्रोग्राम लिया उनसे, लेने के बाद अगले वजीर ख़जाना ने आके क्या गुफ्तगू की, मैं आपको सुना देता हूँ एक बार, फिर आगे चलते हैं, अगले अगले उस पर चलते हैं, ज़रा सुने वो कहते क्या थे कि नहीं नहीं कि IMF प्रोग्राम नहीं होता तो I don't care, I don't care, जिसको I don't care कहते थे।
आपने सारा कुछ सुनाया है, अभी हमें वो।
फिर वजीर आजम ने, आप कह रहे हैं जी वो मजाक उड़ाते उनका कि वो चाचू जाके पैसे उनसे मांगते, तो चाचू को फिर जाके करना पड़ा ना। वो वो कहते क्या थे इसके बारे में, एक मैस मचाया बताओ उन्होंने। सर ये ये रवैया था। अब, अब आप आपको भी ज़्यादा टैक्स देना पड़ रहा है, मुझे भी ज़्यादा टैक्स देना पड़ रहा है। हम पहले से टैक्स दे रहे थे, टैक्स नेट ब्रॉड नहीं हुआ, जो मईशत को बेहतरी की तरफ जिस तरह से लेके जाना था नहीं ले जा, लेके जा सके।